नमस्कार दोस्तों, मैं समय समय पर आप सबके लिए Bollywood से जुड़ी मज़ेदार खबरें लेके आती रहती हूँ। आज भी मैं आपके लिए एक ऐसी ही खबर लेके आई। Katrina Kaif और Ranbir kapoor का पुराना रिश्ता एक बार फिर से तब सुर्खियों में आ गया जब Ranbir kapoor की मां नीतू कपूर ने शादी के बारे में एक गुप्त इंस्टाग्राम स्टोरी साझा की, जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। लोगों को आश्चर्य हुआ कि क्या वह कैटरीना पर कटाक्ष कर रही थी। Katrina Kaif और Ranbir kapoor ने साल 2009 से साल 2016 तक करीब सात साल तक एक दूसरे को डेट किया। तब खबर आई थी कि Ranbir kapoor का परिवार Katrina Kaif को ज़्यादा पसंद नहीं करता था। Ranbir kapoor ने अप्रैल 2022 में आलिया भट्ट के साथ शादी कर ली थी, जबकि Katrina Kaif अब विकी कौशल के साथ खुशी-खुशी शादीशुदा जिंदगी जी रही हैं। मिड डे के साथ एक पुराने इंटरव्यू में Katrina Kaif ने खुलासा किया था कि वह Ranbir kapoor के साथ अपने रिश्ते के बारे में बात करने के लिए मजबूर थी, क्योंकि मीडिया इसमें रुचि दिखा रहा था। मैं हर बार अपने आप को बचा नहीं सकती थी, अगर मैं ऐसा करती तो मुझे बुरा लगता। इसलिए सबसे अच्छी बात यह थी कि मैं जितना कम साझा करना चाहती थी उतना ही मैंने किया और वास्तविकता को स्वीकार किया। मैं और Ranbir kapoor अभी भी एक दूसरे के प्रति सम्मान रखते हैं और ये नहीं बदलेगा, उन्हें 2019 में मिड डे द्वारा ये कहा था। अभिनेत्री ने आगे कहा था कि दिल टूटना उनके जीवन के सबसे कठिन चरणों में से एक था। मैं अलगाव के उस दौर से गुजर रही थी जिसमें मेरी एक बहन भी उसी दौर से गुजर रही थी। तब मुझे एहसास हुआ कि चूंकि मेरा जीवन सार्वजनिक था, अहंकार अधिक था, लेकिन दिन के अंत में हम दोनों को समान दर्द महसूस हुआ। मुझे पढ़ने में सांत्वना मिली। मेरे दोस्त भी समर्थन का एक मजबूत स्रोत थे। मुझे कोई पछतावा नहीं है। मैं इस अनुभव से और अधिक परिपक्व होकर निकली हूँ। इसी बीच नीतू सिंह ने हाल ही में अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट साझा किया था जिसे कई लोगों ने समस्याग्रस्त माना। पोस्ट में लिखा था कि सिर्फ इसलिए कि उसने आपको सात साल तक डेट किया, इसका मतलब ये नहीं है कि वह आपसे शादी करेगा। मेरे चाचा ने छः साल तक मेडिकल की पढ़ाई की और वह अब एक डीजे हैं। शादी के बारे में उनके विचार लोगों को पसंद नहीं आए क्योंकि उन्होंने Katrina Kaif पर अप्रत्यक्ष रूप से नाराजगी दिखाई थी। तो ये थी Bollywood से जुड़ी हुई एक और मज़ेदार खबर। ऐसी ही मज़ेदार खबरें जानने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।